तो हेलो माय राइडर फैमिली दोस्तों होंडा बहुत ही जल्द अपनी एक क्रूजर बाइक को इंडियन टू व्हीलर मार्केट में लॉन्च करने वाला है। होंडा ने कंफर्म किया है कि वह अपनी rebel 300 को इंडियन टू व्हीलर मार्केट में बहुत जल्द लॉन्च कर देगा। इस बाइक के लुक और डिज़ाइन और प्राइस से रिलेटेड जितनी भी इन्फॉर्मेशन है वो सामने आ चुकी है। आज की इस वीडियो में मैं आपसे ये सारी डिटेल शेयर करने वाला हूँ और साथ ही साथ ये भी बताऊँगा कि ये bike Indian two wheeler market में कब तक लॉन्च हो जाएगी। वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। तो without any wasting time let get start the video. दोस्तों शुरुआत करते हैं सबसे पहले इस बाइक के लुक्स के बारे में। इस बाइक के लुक और डिज़ाइन बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन आपको देखने के लिए मिल जाएँगे। इस बाइक में आपको कम्प्लीटली क्रूजर बाइक का डिज़ाइन देखने के लिए मिल जाएगा, जो देखने में बहुत ही ज़्यादा औसम लगता है। अगर हम इस बाइक की हेडलाइट के बारे में बात करें तो इस बाइक में आपको एलईडी हेडलाइट सेटअप देखने के लिए मिल जाएगा। अगर हम इस बाइक के इंडिकेटर की बात करें तो आपको इस बाइक में इंडिकेटर भी आपको एलईडी में ही देखने के लिए मिलेंगे, जो इस बाइक के लुक को और भी ज़्यादा इनहेंस करते हैं। अगर हम इस बाइक के रेयर सेक्शन के बारे में बात करें तो रेयर में आपको एलईडी टेल लाइट भी देखने के लिए मिल जाएगी। अगर हम इस बाइक की सीटिंग कंफर्ट के बारे में बात करें तो ये बाइक बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल है। इस बाइक की जो सीट आपको थोड़ी सी डाउन देखने के लिए मिलती है, जिससे राइडर को बैक पेन बिल्कुल भी नहीं होता है और उसके हाथ में दर्द भी नहीं होता है। इस बाइक से आप नॉन स्टॉप लॉन्ग राइड कर सकते हैं, आपको किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं आएगी। इस बाइक की जो सीट है वो बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल है। अगर हम इस बाइक के इंजन के बारे में बात करें तो इस बाइक में आपको 286 सीसी का liquid cool four stroke four valve engine देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि 25 एचपी की मैक्सिमम पावर को प्रोड्यूस करता है और 17.6 न्यूटन मीटर के टॉर्क को जनरेट करता है। इसके अलावा इस बाइक में आपको six speed manual transmission gearbox setup भी देखने के लिए मिल जाएगा। अगर हम इस बाइक के टायर साइज़ के बारे में बात करें तो इस बाइक के फ्रंट में आपको 130 बाई 90 के ट्यूबलेस टायर देखने के लिए मिल जाएँगे। अगर हम इस बाइक के रेयर टायर के बारे में बात करें तो रेयर में आपको 150 बाई 70 के वाइड ट्यूबलेस टायर देखने के लिए मिल जाएँगे। अगर हम इस बाइक की फ्यूल टैंक कैपेसिटी के बारे में बात करें तो इस बाइक में आपको 11.2 लीटर का फ्यूल टैंक देखने के लिए मिल जाएगा। इसके अलावा इस बाइक में आपको डुअल चैनल एबीएस भी देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि सेफ्टी के पॉइंट ऑफ़ व्यू से काफ़ी अच्छी बात है। अगर हम इस बाइक के मीटर कंसोल के बारे में बात करें तो इस बाइक में आपको राउंड शेप का प्रीमियम दिखने वाला डिजिटल मीटर कंसोल देखने के लिए मिल जाएगा, जिसमें आपको बाइक से रिलेटेड बेसिक सारे ही फीचर देखने के लिए मिल जाएँगे। तो फाइनली अगर हम इस बाइक की launch date और इस बाइक के प्राइस के बारे में बात करें तो ये bike Indian two wheeler market में अगले मंथ में लॉन्च हो सकती है और इस बाइक का जो प्राइस है वो इंडियन टू व्हीलर मार्केट में अप्रोक्स दो लाख तीस हज़ार तक के प्राइस पॉइंट पे देखने के लिए मिलेगा। दोस्तों मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बताएँ कि इस बाइक का जो लुक है वो आपको कैसा लगा। दोस्तों अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो के लिए लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आप चाहो तो हमें फाइनेंशियली भी सपोर्ट कर सकते हो, आप चाहो तो हमें सुपर थैंक्स भी सेंड कर सकते हो। अगर आप वीडियो के थ्रू चैनल पे फ़र्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर ज़रूर कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले आपको देखने के लिए मिल सके। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टिल then.